जैई श्रीमन नारायन जो टिपणी मैं देने जा रहा हूँ वह रामानुजदास श्रीमन गट्टु वेनु गोपाल स्वामी द्वारा दी गई है। अध्याय पद्र पुर्शोत्तम प्राप्तियोग श्लोग पांच निर्मानमोह जितसंगदोशाह अध्यात्मनित्या विनिवृत्तकामाह द्वंद्वैर्विमुक्ताह सुख दुख समुग्येह गच्छन्त्यमोधाह पदमव्ययम्तत वूम्व गीताचार्य श्रीकृष्ण परमात्मा अर्जुन सहित हम सबको पुर्शोत्तम प्राप्तियोग सिखा रहे हैं। परमात्मा कह रहे हैं, हे अर्जुन, मेरी सरण में आने से ये भ्रम धीरे धीरे दूर हो जाता है कि सरीर ही आत्मा है और यह ग्यान प्राप्त होता है कि सरीर आत्मा से भिन है इस ग्यान के कारण छणिक सुखों में जो केवल सरीर से संबंदित है, रूची खत्म हो जाती है फिर सासुत आत्मा को महसूस करने की इच्छा पैदा होती है आत्म दर्शनम में रूची रखने से आत्मा के अलावा अंगे सभी इच्छायनस्ट हो जाती है आत्म साक्षाप्तकार में यह रूची इस संसार में उत्पन होने वाले सभी बहुत इक सुखों और दुखों से वैराग्य की स्थिति की और ले जाती है फिर वे सुद्ध आत्म बोद की स्थिति प्राप्त करते हैं जो अविनाशी है ऐसा कहकर स्रिक्रिष्ण पर्मात्मा यह स्पस्ट कर रहे हैं कि किवल उनकी सरन में जाकर ही व्यक्ति आत्म साक्षाप्तकार की स्थिति प्राप्त कर सकता है इसलिए आईए हम स्रीक्रिष्ण परवात्मा की सरन ले यह ज्ञान प्राप्त करेंगी सरीर आत्मा से भिन है जिससे आत्मा ज्ञान प्राप्त होता है आत्मा को देखने में हमारी दुची बढ़ती है आत्मा के अलावा अण्य चीजों के लिए इच्छाओं को नश्ट करते हैं और सरीर की सुख दुख से मुक्त अस्तित्व की स्थिति प्राप्त करते हैं आईए हम अविनाशी सुद्ध आत्मसाक्षातकार की स्थिति प्राफ्ट करने का लक्ष रखें। यह सब अभ्यास करते हुए आईए हम श्रीमर नारायन को प्राफ्ट करना अपने जीवन का मूल वरक्षे बनाएं। केवल श्रीमर नारायन की सरनले और श्रीक्रिष्न परमात्मा के शब्दों को श्लोक के रुपे ज्यों का त्यों दोरायन। निर्माना मोहा जितसंग दोशा अध्यात्म नित्या विनिवृत्त का माहा द्वंद्वैर विमुक्ताह सुख दुख संग्याई ही गच्छंत्यमूधा पदमव्ययम्तत। श्रीमत भगवत गीता का संपूर्ण सार श्रीक्रिष्न परमात्मा द्वारा अध्याय 18 स्लोक 65 से 70 में आठ कार्य करने के लिए दिया गया है। श्रीक्रिष्न कहते हैं मुझे वे लोग पसंद है जो इन आठो बातों का पालंग करते हैं मैं उन भक्तों की हर प्रकार से रक्षा करूँगा। श्रीक्रिष्न परमात्मा द्वारा बोली गई संपूर्ण भगवत गीता को सुनने के बाद अर्जुन कहते हैं करिश्ये वचनम्तव जिसका अर्थ है क्रिष्न मैं वैसा ही करूँगा जैसा आप कहेंगे। यही कारण है कि श्रीक्रिष्न ने अर्जुन को सभी प्रकार की सफलताएं और जीत प्रदान की हैं। आए परमात्मा को वचन दे कि हम इन आठ कर्मों का पालंग करेंगे। ऐसी कोई पूजा तप या यग्य नहीं है जो परमात्मा को यह सब्द देने से बढ़कर हो। मैं कहूँगा कि यह आठ प्रत्याएं हमें करनी चाहिए। कृपया आप सभी इन्हें अपने दिल और दिमाग में सोचें। इस प्रकार श्रीकृष्ण को अपना वचन देते हुए आए हम सभी श्रीकृष्ण की सुंदर चेहरे को खुशी से चमकते हुए देखें और आनंद का अनुभव करें। यह है हमारे आठ वचन। हमारा पहला वचन। हे श्रीमन नारायन जैसा आपने निर्देश दिया मैं हमेशा आपका ध्यान करूँगा और आपके बारे में सोचूँगा। हमारा दूसरा वचन। हे श्रीमन नारायन जैसा कि आपने सला दी मैं हमेशा आपका भक्त रहूँगा। हमारा तीसरा वचन। हे श्रीमन नारायन मैं अपने सभी कार्य आपकी सेवा के रूप में और आपकी संतुष्टी के लिए करूँगा हमारा चौथा बचन हे श्रीमन नारायन जैसा कि आपने अनुसरन करने के लिए कहा था मुझे पूरा विश्वास है कि मैं आपका हूँ और मैं हमेशा अपने हाथ जोड़ूँगा और आपको नमस्कार करूँगा हमारा पांच हुआ वाचन हे श्रीमन नारायन मुझे आपके शब्द मामे कम सरणम रज़ याद आते हैं जो आपने सिर्फ और सिर्फ आपको ही समर्पन करने को कहा था श्रीमन नारायन मैं केवल आपके प्रती समर्पन करता हूँ हमारा छट्टा वचन हे श्रीमन नारायन मुझे आपके सब्द मा सुचह याद आते हैं कि आप हमें शोक न करने का आस्वाशन दे रहे हैं मैं अब शोक नहीं करूँगा हमारा सात्वा वचन हे श्रीमन नारायन आपने हमारे लिए श्रीमत भगवत गीता देकर हम सभी परकृपा की है और आशिरवाद दिया है मैं कम से कम एक स्लोक पढ़ने या सुनने का वादा करता हूँ हमारा आठवा वचन हे श्रीमन नारायन आपने सारी मानवता को गीता प्रदान की मैं गीता में आपके दिव्य सब्दों को उन भक्तों तक फैलाने का प्रयाश करूँगा जो गीता से अपरिचित है हमने अभी अभी परमात्मा को आठ वचन दिये है प्रती दिन स्रीमन नारायन को यह वचन देना कि हम वैसा ही करेंगे जैसा वे कहेंगे अपने आप में एक महान पुजा है आईए हम उसे अपने अटल विश्वास के साथ अपना वचन दे जिसका अर्थ है श्रीमन नारायन मैं आपके निर्देशों के अनुशार काले करूँगा सर्वं श्रीक्रिष्णार्पननस्तु जैस्रीमन नारायन निर्माना मोहा जितसंगदोशाह अध्यात्मनित्या विनिवृत्तकामाह द्वंद्वेर विमुक्ताह सुख दुख समुग्येह गच्छंत्यमूधाह पदमव्ययंततु वूम् जैस्रीमन नारायन सभी भक्तों से विशेश अनुरोध हम अपने जीवन में सभी चीजों में ततकाल और सफल परिणाम चाहते हैं इसे प्राप्त करने के लिए आए प्रति दिन एक मिनट व्यतीत करें और नारायनस्त्रम का पाठ करें नारायनस्त्रम प्राप्त करने के लिए नारायनस्त्रम वेबसाइट पर जाएं जो की है www.narayanastram.org और रिजिस्ट्रेशन में अपना नाम और एमेल प्रदान करें आपके द्वारा प्रदान की गई एमेल पर आपको नारायनस्त्रम PDF प्राप्त होगा PDF में एक रमायन स्लोक, एक गीता स्लोक और एक विश्णु नाम है इन में से तीन को एक साथ मिलकर नारायन अस्त्रम कहा जाता है हर किसी को इन स्लोकों का एक अलग संयोजन मिलता है जब 24,000 भगतों के साथ हर कोई प्रति दिन अपने नारायन अस्त्रम को पढ़ते या सुनते है संपूर्ण रमायन परायन की एक माला श्रीमत भगवत गीता परायन की 33 माला श्री विश्नु सहस्त्रणाम स्त्रोत परायन की 24 माला प्रति दिन पूर्ण होती है यह इतना उलेखनी है और असाधारन परिणाम है जो हर दिन ऐसा करने से सामने आता है इसलिए आप और आपके परिवार के सदश्य तुरंत जाएं और अपना नारायन स्त्रम प्राप्त करें जै श्रीमन नारायन